एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है ASTROSCIENCE में और मैं हूं आनंद और हाजिर हो चुका हूं एक बार फिर से आप सभी के लिए एक और खास video लेकर, क्योंकि हम यहां पर वीडियोस बनाते हैं आपकी चाहत के लिए, आपकी जिंदगी के जो दुख है उनसे बाहर निकलने के लिए हम कुछ ना कुछ ऐसा करते रहते हैं जिससे आप हमारे साथ लगातार जुड़े रहें। क्योंकि यहां पर आप देख रहे हैं ASTROSCIENCE APP और ये वो app है जो आपकी जिंदगी को बदलने की ताकत रखता है। ऐसा हम नहीं कहते, ऐसा वो लोग कहते हैं जो एक मिलियन से ज्यादा इस app को रेगुलर यूज कर रहे हैं और हमें कमेंट्स करते हैं, हमें कॉल करते हैं और बताते हैं कि ये app उनके लिए कितना ज्यादा कारगर साबित हो रहा है। खैर, एक बात अगर मैं आपसे कहूं कि अगर किसी एक समस्या में आप फंसे हुए हैं, कई दफा क्या होता है कि हम अपनी जिंदगी में बाहर नहीं निकल पाते, जिन परेशानियों से हम घिरे रहते हैं उनसे बाहर निकलना भी नहीं चाहते। कई दफा ऐसा पता है क्यों होता है? कई दफा हम जो मेंटली होते हैं इतने प्रिपेयर हो जाते हैं और हमें ऐसा लगता है कि कोई बात नहीं, जैसे ही हालात हैं उसी में जीना हमें सीख लेना चाहिए। और ये बात हमेशा हमारे दिल में घूमती रहती है और शायद उसी माहौल में हम रहना शुरू कर देते हैं और हमारी जिंदगी उसी के हिसाब से ढलना शुरू हो जाती है। हम कभी चाहते ही नहीं कि हम बाहर निकलें। सच कहें तो उस वक्त हम कुएं के मेढक हो जाते हैं, हमें हमारी वही जिंदगी नजर आती है और हमारी तरह ही परेशान लोग हमें चारों तरफ दिखाई देते हैं और हमें लगता है कि हम अगर जिंदगी में कुछ परेशान हैं तो कुछ नया नहीं हो रहा हमारे साथ में, क्योंकि हम, हम तो परेशान हैं ही, साथ ही साथ इतने सारे लोग परेशान हैं, तो ये जिंदगी का एक हिस्सा बन चुका है। मैं पहले भी कहता हूं कि अगर शारीरिक रूप से आप परेशान हैं तो उससे बाहर निकला जा सकता है, अगर आप मानसिक रूप से परेशान हो चुके हैं तब उससे बाहर निकलना बहुत मुश्किल होता है। लेकिन फिर भी हम पूरा प्रयास करते हैं कि आपके जिंदगी में ASTROSCIENCE APP आए, अपने फोन पर इसे डाउनलोड करें, अपनी kundli वहां पर डालें यानी डिटेल्स डालें और kundli बनाएं और जो वहां पर उपाय बताए गए हैं आपकी kundli के हिसाब से उन्हें फॉलो करें और अपनी जिंदगी में खुशहाली लेकर आए। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस एपिसोड की और बातचीत करते हैं आज की हमारे कौन से लकी कॉलर है। देखते हैं हमारी टेक्निकल टीम किन को आज कॉल पर लेती है, क्योंकि हम हमेशा कोशिश करते हैं कि आपकी जिंदगी में कोई भी परेशानी ना रहे। अगर कोई परेशानी है तो ASTROSCIENCE उससे पूरी तरह से कोशिश करेगा और उस परेशानी को आपकी जिंदगी से निकाल फेंकेगा। तो चलिए मैं रिक्वेस्ट करता हूं अपनी टेक्निकल टीम से कि एक बार वो कॉल लगाए और देखते हैं कि आज हमारे साथ कौन है लकी वो कॉलर जिनसे हम बातचीत करने वाले हैं और उनकी पूरी kundli के बारे में छानबीन करने वाले हैं। हेलो, यस, आप कौन बोल रहे हैं?
हेलो। अ, मैं श्वेता बात कर रही हूँ।
ओके, श्वेता जी, मैं आनंद बोल रहा हूं ASTROSCIENCE से। और आ, श्वेता जी आप कहां से बोल रहे हैं?
मैं पुणे से बात कर रही हूँ।
पुणे से बात कर रहे हैं। ओके, आ, श्वेता जी आपको पता होगा कि हम आ, यहाँ पर आपकी kundli बनाने वाले हैं, क्योंकि हमारी टीम ने आपसे बात की होगी कि आज आप हमारे एपिसोड के लिए लकी कॉलर हैं।
Thank you.
जी आ, श्वेता जी आपकी हम कुछ डिटेल्स पूछेंगे। डेट ऑफ बर्थ क्या है, डेट ऑफ time क्या है, डेट ऑफ प्लेस क्या है।
हाँ।
उसके बाद ASTROSCIENCE APP में आपकी हम kundli बनाएंगे और उसके बाद आपकी kundli के बारे में सब कुछ बताएंगे कि आपकी जिंदगी में क्या-क्या हो रहा है। लेकिन उसके पहले मैं जानना चाहता हूं कि इस वक्त आपकी life कैसी चल रही है।
फाइनेंशियल problem तो बिजनेस भी चालू है, ठीक है मतलब।
अच्छा, यानी कि इस वक्त अभी फाइनेंशियल problem चल रही है आपके life.
हम्म।
ओके, और पर्सनल life कैसी चल रही है?
सब ठीक है, बढ़िया है सब।
बहुत ओके, कौन कौन है आपके परिवार में श्वेता जी वैसे?
मैं सास ससुर और बच्ची है।
ओके, आप हैं, आपके सास ससुर हैं और बच्चे हैं।
हाँ।
ओके, आप मतलब आपके हस्बैंड साथ में नहीं रहते?
नहीं, उनकी डेथ हो चुकी है।
अच्छा अच्छा अच्छा, ओके जी। आ, ठीक है श्वेता जी, हम आ, आपकी kundli बनाते हैं और आ, देखते हैं आपकी इस वक्त life में क्या problem चल रही है और हम कोशिश करेंगे कि हम आपको उपाय भी बता पाएं जिससे कि आप अपनी जिंदगी में बाहर अच्छी खुशहाल जिंदगी जी सकें।
हम्म।
तो सबसे पहले, जैसे कि मैं पहले भी बता चुका हूं, जो लोग इस video को अभी देख रहे हैं, यहां से हम जैसे ही इसको ओपन करेंगे, यहां से हमें ऑप्शन मिल जाएगा एक नई प्रोफाइल क्रिएट करने का। और श्वेता जी आप हमारे साथ कॉल पे रहिएगा।
हाँ जी।
यस, आपका पूरा नाम क्या है?
श्वेता गणेश येवले।
श्वेता,
गणेश येवले।
ओके, बिल्कुल मैं आपका नाम यहाँ पर डाल देता हूँ, श्वेता गणेश।
हम्म।
ओके जी, श्वेता गणेश, और आप फीमेल हैं। लैंग्वेज हम यहाँ पर इनकी प्रेफर कर लेते हैं हिंदी।
ओके।
यस, और यहाँ पर हम आप श्वेता किसके बारे में जानना चाहती हैं?
मैं खुद के बारे में जानना चाहती हूँ।
चलिए आपके खुद के बारे में देखते हैं। हम यहाँ जैसे ही ओके कर देंगे तो अभी आप मुझे अपनी डेट ऑफ बर्थ बताएं।
Sixteen October eight eight.
One second, 16 अक्टूबर, आगे ईयर क्या बताया आपने?
Nineteen eighty eight.
1988।
हाँ।
ओके चलिए, और 16 अक्टूबर 1988।
हाँ, ओके।
चलिए इसको हमने ओके कर दिया। time ऑफ बर्थ क्या है आपका?
मॉर्निंग सिक्स, हाँ सिक्स ही है।
मतलब सुबह के 6 बजे, राइट?
हाँ, सुबह के छः बजे।
चलिए मैं इसको एक बार फिल कर देता हूँ। सुबह के 6 बजे हैं आपके। और आपकी प्लेस ऑफ बर्थ क्या है? आपका जन्म कहाँ हुआ था?
इंदौर।
इंदौर।
हाँ।
ओके ओके, चलिए तो ये हमने डिटेल्स आपकी फिल कर ली है और इसको हम एक बार अभी सेव कर लेंगे। और जैसे कि अभी हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पर इनकी पूरी kundli बन के आ जाएगी और यहाँ पर सब कुछ अक्षर बर अक्षर साफ साफ लिखा नजर आएगा श्वेता जी के बारे में।
हाँ जी।
श्वेता जी एक बार मैं फिर से आपसे रिपीट कर लेता हूं जो भी डिटेल्स है, आ, क्योंकि यहाँ पर अभी जो डिटेल है आपकी 16 अक्टूबर 1988 यानी कि 16 अक्टूबर 1988 सुबह के छह बजे, इंदौर, मध्य प्रदेश, राइट?
हाँ। हाँ जी।
चलिए, सो अभी आप भी देख सकते हैं कि इनकी जो जन्म राशि है वो वृश्चिक है।
हाँ जी।
चलिए, किस्मत का ग्रह आपका गुरु है। और एक बार मैं देख लेता हूं कि आपके इसमें गंडमूल दोष है, आप बहुत ज्यादा जिद्दी हैं।
हाँ जी।
हाँ, ये आपकी kundli खुद बता रही कि आपके अंदर गंडमूल दोष है, और जिनके अंदर ये गंडमूल दोष होता है वो लोग बहुत जिद्दी होते हैं बचपन से ही।
हाँ जी, बराबर।
चलिए, तो आपके बारे में थोड़ा सा हम यहाँ पर बताएंगे और शुरुआत में कि आपका व्यवहार कैसा है, आपका नेचर कैसा है, क्योंकि इस वक्त आपकी पूरी kundli मेरे कियोस्क में हमारी स्क्रीन पर ओपन होकर आ चुकी है और इस वक्त आपकी प्रोफाइल का यहाँ पर देख सकते हैं कि पूरा तरह मतलब यहाँ पर प्रोफाइल खुल के आ चुका है।
हम्म।
तो चलिए मैं आपको कुछ बता देता हूं आपके life के बारे में शुरुआत में कुछ, क्योंकि प्रोफाइल के मेन पेज पर आपका व्यवहार कैसा है वो लिखा होता है, ठीक है।
हम्म। हाँ ठीक है।
चलिए, इसमें लिखा है कि जब भी आपके घर में खुशी का माहौल होगा और जिस दिन आपके घर में बेटा पैदा होगा और उसके बाद जब आप खुशी मनाएंगे, ढोल बजवाएंगे, तो सबकी सब खुशियों में सबके बाद अशुभ फल प्राप्त होंगे तथा घर में अशांति का वास होगा।
हम्म।
आपके भाई आपसे आपके भाई आपसे उससे समृद्धि में कम होंगे, आप स्वयं झगड़ालू स्वभाव के होंगे। आपके भाइयों के साथ आपके बहुत अच्छे रिश्ते नहीं बनते हैं,
नहीं नहीं।
क्योंकि आप अच्छा, ये इसमें लिखा है कि जो आपके भाई हैं वो आपसे कम समृद्ध हैं, जिसकी वजह से आपके और आपके भाइयों के बीच में कुछ बहुत अच्छा बन नहीं रहा है।
एक एक के साथ ठीक है, एक के साथ नहीं।
ऐसा कुछ है क्या?
हाँ, एक के साथ बनती है, एक के साथ नहीं बनती ज़्यादा।
अच्छा, ओके ओके ओके। तो चलिए एक बार हम शुरुआत करते हैं। और इसमें एक चीज और लिखी है कि पहले शुरुआती जो life है आपकी बहुत अच्छी है और आपके पास बहुत पैसा है, सारा कुछ बहुत अच्छा है, लेकिन जब से आपके मतलब घर में आपके बेटे का जन्म हुआ है उसके बाद से कुछ यहाँ पर दिक्कतें आनी शुरू हुई हैं, ऐसा कुछ है क्या?
हाँ। हाँ जी, बिल्कुल है।
अच्छा, ऐसा ही है।
हाँ, मेरा बेटा जब हुआ था वो एबनॉर्मल हुआ था।
अच्छा अच्छा अच्छा, चलिए कोई नहीं। यहाँ पर साफ साफ लिखा है कि जैसे ही आपके बेटे का जन्म होगा और उसके कुछ वक्त बाद आपके घर में हालात थोड़े से बिगड़ने शुरू हो जाएंगे, ऐसा कुछ हुआ है आपके life में?
पूरा हाँ, हुआ था।
चलिए, तो इस वक्त श्वेता जी आपके बारे में, आपकी पूरी जिंदगी के बारे में हम बस पढ़ने चल रहे हैं और आ, क्योंकि ये वो पोर्शन है जहां पर हम किसी की भी जिंदगी के बारे में सब कुछ जान सकते हैं।
हम्म।
इसको हम शुभ और अशुभ योग कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर फुल life प्रेडिक्शंस होती हैं। तो मेरे साथ अभी कॉल पर श्वेता जी हैं, उनके बारे में हम अभी आपको और बताएंगे। और ये सब कुछ लाइव चल रहा है, आप देख सकते हैं कि मैं उनसे डायरेक्ट बात कर रहा हूं और यहाँ से app के थ्रू उनको सिर्फ पढ़कर बता रहा हूं और उनके जिंदगी में वो सब कुछ हो रहा है। जैसे मैंने उनको अभी बताया कि वो बहुत जिद्दी स्वभाव की हैं, तो उन्होंने बोला हाँ। मैंने उन्हें बताया कि उनके बेटे के जन्म के बाद उनकी life में ऐसा कुछ हुआ।
उन्होंने तब भी बोला हाँ। और उनसे मैंने एक सवाल और पूछा कि आपके भाइयों के साथ क्या आपके संबंध बहुत अच्छे नहीं है? उसके बाद भी उन्होंने बोला कि हाँ, उनकी जिंदगी में ऐसा ही चल रहा है। जब कुछ तरह की कुछ चीजें मिल जाती तो लगता है कि हाँ, उनकी life में सब कुछ सही सही आ रहा है। उसके बाद बात आती है कि इस वक्त हम पढ़ेंगे शुभ और अशुभ योग। तो अभी आ, मेरे साथ आ, श्वेता जी कंटिन्यू है। सो यहाँ पर श्वेता जी, अभी हम आपकी जिंदगी के बारे में फुल life प्रेडिक्शंस ओपन कर रहे हैं।
हाँ जी।
तो यहाँ पर जो भी लोग अभी वीडियोस देख रहे हैं कि देखेंगे कि आज की ये हमारी लकी कॉलर क्यों है, मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि यहाँ पर देखेंगे कि अभी वैसे तो अगर इसके बारे में पढ़ना है तो आपको प्रीमियर मेंबरशिप प्लान लेना पड़ेगा किसी भी ईयर का, लेकिन श्वेता जी के लिए मैं अपनी तरफ से कूपन कोड अप्लाई करूंगा और इसको पूरा प्लान परचेज करके हम इनके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट इनके बारे में सब कुछ बताने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं कि इसका प्रोसेस क्या है।
Thank you.
Thank you so much Shweta ji, बस आप हमारे साथ कॉल पे बने रहिएगा।
हाँ जी।
तो आप इसका प्रोसेस देखेंगे कि यहाँ पर हमने one year premium membership plan को सिलेक्ट कर लिया है। इसके बाद हम इसको बाय नाउ पे दबाएंगे और बाय नाउ आने के बाद यहाँ पर हमें प्रोफाइल सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा कि किस प्रोफाइल के लिए हमें ये जो हम परचेज कर रहे हैं किस प्रोफाइल के लिए परचेज करना है। तो सबसे पहले हमने श्वेता जी का यहाँ पर नाम सेलेक्ट किया हुआ है, हम इसको नेक्स्ट कर देंगे और नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर अप्लाई कूपन कर देंगे और कूपन का जो कोड है वो हम यहाँ पर फिल कर देंगे। तो आप देखेंगे कि ये जो मेरे हाथ में एक बॉक्स है जिसमें लिखा गया है वशिष्ठ ज्योतिष जन्म kundli. तो जो लोग इस app को यूज कर रहे हैं वो बहुत ही अच्छे तरीके से जानते होंगे कि वशिष्ठ ज्योतिष जन्म kundli क्या होती है। ये आपकी जन्म kundli है, इसे कैसे मंगाना है। सबसे अच्छी बात यह कि जो लोग भी इस app को यूज कर रहे हैं उसमें से जितने भी साल का आप प्रीमियम मेंबरशिप प्लान लेते हैं उनके लिए Gurudev GD Vashist जी की तरफ से एक बहुत ही प्यारा सा उपहार है कि उनको उतने ही साल की, यानी कि जो उनकी जन्म kundli है वो उसकी हार्ड कॉपी उनके घर में भेज दी जाएगी। सो आपके पास दो दो चीजें हो सकती हैं, एक हार्ड कॉपी भी आप पढ़ सकते हैं या फिर आप ASTROSCIENCE APP के थ्रू भी वो सारी बातें पढ़ सकते हैं। लेकिन बात आती है कि ये बॉक्स कैसे मिलेगा, इस बॉक्स का यूज क्या है। अगर मैं आपसे पूछूं कि आपकी kundli के बारे में कोई और इंसान पढ़ रहा है, आपकी जिंदगी में कुछ ऐसे रहस्य हैं जिसे कोई और पढ़ रहा है, आपको कैसा लगेगा? आपकी जिंदगी में कुछ ऐसी बातें जिसे आप किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहते, उसे कोई और पढ़ रहा है तो आपको कैसा लगेगा? ऑफकोर्स बुरा लगेगा। इस बात को ध्यान में रखते हुए ASTROSCIENCE Gurudev GD Vashist जी ने इस वाले बॉक्स को ईजाद किया है और उपहार स्वरूप हमको दिया है। लेकिन उसको पाने का तरीका क्या है? अगर आप ASTROSCIENCE APP का five year membership plan purchase करते हैं, ध्यान से फाइव ईयर मेंबरशिप प्लान लेते हैं, उसके साथ साथ आपको आपकी जो जन्म kundli है वशिष्ठ ज्योतिष जन्म kundli, वो तो आपको दी जाएगी, लेकिन उस जन्म kundli को दिया जाएगा इस पासवर्ड प्रोटेक्टेड बॉक्स के साथ। इसके मैं थोड़े से फीचर्स बता देता हूं आपको। ये बॉक्स प्रॉपर तरीके से लॉक सिस्टम के साथ है। इसमें आप पासवर्ड आप देख सकते हैं, पासवर्ड डालने के बाद इसको जैसे ही आप ओपन करेंगे तो ये आपका लॉक खुल जाएगा।
और इसको आप प्रॉपर तरीके से अपनी kundli को यहाँ पर आसानी से रख पाएंगे। इस बॉक्स की खासियत है और देखने में बहुत ही ज्यादा खूबसूरत और बहुत ही एलिगेंट लग रहा है। इसलिए मैं बार-बार कहता हूं कि आपकी जन्म kundli जिसे आप जिंदगी में सब कुछ मानते हैं, उसको भी इतने ज्यादा खूबसूरत जगह पर और इतना सुरक्षित रखने की जरूरत है। इसीलिए प्लीज आप सभी लोग इस वाले बॉक्स को भी मंगा सकते हैं और इसका प्रोसेस क्या है वो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं। खैर, तो इस वक्त अभी श्वेता जी मेरे साथ कॉल पर हैं। श्वेता जी अभी मेरे साथ आप जुड़े हैं?
हाँ जी।
चलिए, तो श्वेता जी आपकी पूरी kundli बन के आ चुकी है। अब हम शुरुआत करते हैं आपकी जिंदगी के बारे में जो भी कुछ यहाँ पर लिखा गया है इस app में, हम एक एक चीज आपके बारे में सब कुछ पढ़ के बताएंगे। और आ, मैं उम्मीद करता हूं कि अगर कुछ वहां पर ऐसा भी आता है जिससे कि थोड़ा सा हो सकता है आपको परेशानी हो, लेकिन वो सच है और सच हमेशा थोड़ा सा कड़वा होता है, लेकिन आपको परेशान होने की जरूरत नहीं क्योंकि वहां पर मैं आपको उपाय भी बताऊंगा।
ओके।
तो अभी हम रीड मोर के ऑप्शन में जाएंगे और सबसे पहले हम आ जाएंगे शुभ और अशुभ योग, क्योंकि यहां पर मिलता है फुल life प्रेडिक्शन, यानी कि जिंदगी में क्या क्या आपके हो चुका है, क्या क्या होने वाला है और क्या क्या हो रहा है, इन सारे सवालों के जवाब आपके पास मिल जाएंगे। और अगर कुछ बुरा होने वाला है या बुरा हो रहा है तो उससे कैसे निजात पाया जाए, उससे कैसे बाहर निकला जाए, इनके भी आपको वहां पर सोल्यूशन आसानी से मिल जाएंगे। तो अभी आप देख सकते हैं कि मैं शुभ और अशुभ में जैसे ही क्लिक करूंगा तो वो पोर्शन यहाँ पर खुल के आ जाएगा जिसके बारे में आपसे अभी बातचीत कर रहा हूं और जिसके बारे में मुझे आपसे बातचीत करनी है और श्वेता जी को भी इसके बारे में मुझे आगाह कराना, उनको बताना भी है कि देखो आपके life में कुछ ऐसा इस तरह का लिखा मिल जाएगा। यहाँ पर भी चार ऑप्शन आते हैं। सबसे पहले आता है एलके दशा, उसके बाद आता है भाग्य की अशुभता की तिथियां, उसके बाद आता है वर्ष बल और उसके बाद आ जाता है शुभ और अशुभ योग। वर्ष बल बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग फैक्टर है, इसके ऊपर मैंने पूरा एक video बनाया है। अगर आप इसी जिस video आप जहां पर देख रहे हैं इसी प्लेलिस्ट में जाएंगे तो वर्ष बल वाला video जरूर देखिएगा। वर्ष बल होता क्या है मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं कि मान लीजिए जैसे आज आपका हैप्पी वाला बर्थडे, यानी कि आज आपका जन्म हुआ था, तो आज से लेकर अगले जन्म तक यानी कि 2023 से लेकर 2024 के बीच में आपके साथ एक साल में क्या होने वाला है वो सब कुछ यहाँ पर लिखा मिलेगा। एक साल का पूरा प्लान यहाँ पर लिखा मिलेगा। तो चलिए अभी यहाँ पर, यहाँ पर हम ओपन हो चुके हैं और शुभ और अशुभ योग के बारे में सब कुछ लिखा आ गया और यहाँ पर गुड और बैड भी प्रेडिक्शंस आ चुकी है। तो मैंने बैड प्रेडिक्शन सबसे पहले ओपन की है और जिसमें हम थोड़ा सा इनके बारे में पढ़ के बताते हैं। तो श्वेता जी, तो सबसे जो पहली प्रेडिक्शन लिखी है आप इसे गौर से सुनिएगा क्योंकि आपके बारे में सबसे पहली प्रेडिक्शन ये है और मैं बार बार बोलूंगा कि इससे सुनने के बाद आप बिल्कुल घबराइएगा नहीं, क्योंकि हम ये तो बताएंगे ही, इसके साथ साथ हम आपको इससे निकलने के उपाय भी बताएंगे।
हम्म हाँ जी।
इसमें लिखा है कि आपको बुरी आदतें और बुरी संगति पूरी तरह बर्बाद कर देगी। आपकी आमदनी बेशक अच्छी हो परंतु आप कर्जे के बोझ तले दबे रहेंगे। आपके जीवन में निर्धनता, दरिद्रता और कायरता तीनों का स्थान होगा।
ओके।
आपको व्यापार में हानि का सामना करना पड़ेगा। ऐसे में आप चाहे दूसरों के साथ कितनी ही चुस्ती चालाकी कर लें, लेकिन फिर भी आपको दुख व परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। इसीलिए कभी-कभी दूसरों के प्रति छल की भावना ना रखें और अपने बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद लेते रहें। आपको दुखद हालातों का सामना करना पड़ेगा। आपके परिवार के हालात भी कुछ खास अच्छे नहीं होंगे। आपको दूसरों की वजह से परेशानी झेलनी पड़ेगी। आपको पिता की तरफ से मिलने वाले सुख में भी कमी के हालात यहाँ पर बनते दिखाई दे रहे हैं। किसी कारणवश आपको अपने पिता से अलग भी रहना पड़ सकता है। आपका शरीर कमजोर होगा, आपकी किस्मत में कम दौलत और बीमारी का साथ होगा। आपके खिलाफ झूठी अफवाहें फैलती हैं। आपको पेशाब से संबंधित बीमारियां हो सकती हैं। आप अपने परिवार के सब दुख तकलीफों का बोझ उठाने के ऊपर लेने वाले हैं। इसमें मैं सबसे पहले जानना चाहता हूं कि क्या क्या आपकी life में मैच कर रहा है। कुछ ऐसा चल रहा है जिसमें व्यापार में आपको problem हो रही हो, ऐसा कुछ हालात है आपके life में इस वक्त?
नहीं बिज़नेस में तो ठीक चल रहा है सब कुछ लेकिन फाइनेंशियल problem है।
फाइनेंशियल problem है।
और घर में सास ससुर है तो बीमार भी रहते हैं।
अच्छा, आपके पिता के साथ आपके रिलेशंस कैसे हैं?
ज़्यादा ठीक नहीं है मतलब वो उनकी life जीते मेरी life जीती हूँ।
अच्छा, इसमें आ, क्या कह रहे हैं आप, दोबारा से बोलेंगे श्वेता जी?
वो उनकी life जीते हैं मैं मेरी एक्चुअली मेरी लव मैरिज हुई थी तो उनसे ज़्यादा कुछ मतलब मुझे अच्छा नहीं लगा।
अच्छा, ओके ओके ओके। तो आपके फादर के साथ, जी जी जी, और क्या कह रहे थे आप?
तो मेरी लव मैरिज मेरी लव मैरिज के बाद तो ज़्यादा उन्होंने बात वगैरह सब बंद कर दिया।
अच्छा अच्छा, मेरी रिक्वेस्ट है थोड़ा सा आप सही जगह पे आ जाए ना, आपकी आवाज थोड़ी सी कट रही है।
हाँ अभी ठीक है।
हाँ अभी ठीक है, प्लीज अभी आप जैसे बता रहे हैं कि आपके जो फादर के साथ हैं रिलेशंस उतने अच्छे नहीं है शादी के बाद, क्योंकि आपने शादी आ, अपने पसंद से की, लव मैरिज से की, जिसके बाद उनके थोड़ा सा आपके रिलेशंस अच्छे नहीं रहे, राइट?
हाँ हाँ जी।
अच्छा, आपका व्यापार कैसा चल रहा है? जिन चीजों में आप पैसा लगा रही हैं, ऐसा कुछ हो रहा है कि वहां से लाभ नहीं मिल पा रहा है?
नहीं वो ठीक है।
अच्छा, व्यापार आपका ठीक ठाक चल रहा है।
अभी तो ठीक चल रहा है।
अच्छा, ये फाइनेंशियल जो इशू आप बता रहे हैं ये किस कारण हो रहे हैं फिर?
वो मैंने नया बिज़नेस स्टार्ट किया ना तो उसकी वजह से।
अच्छा, क्योंकि यहाँ पर दो तीन चीजें लिखी हैं कि आपके जो आपके आसपास के जो लोग हैं, जो आपके यार दोस्त हैं, उनसे हमेशा आपको धोखा मिला है और उनकी खराब आदतों के कारण भी आपके साथ बहुत लॉस हुआ है आपके जिंदगी में।
हम्म। हाँ। हाँ ये बात सच है।
और इसमें लिखा है कि आपकी आमदनी भले ही कितनी अच्छी हो, लेकिन आप बहुत अच्छा प्रॉफिट नहीं बना पाते हैं।
हाँ वो मतलब बिज़नेस में तो अच्छा है लेकिन आज दोस्त लोगों को पैसे वगैरह देती तो मुझे वापस नहीं मिलते।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और आपके साथ मतलब इसमें कुछ चीजें लिखी हैं कि आपको ज्यादातर लोग मतलब आपकी चालाकी के साथ, आपके पैसे के साथ ऐसा कुछ खिलवाड़ करते हैं, तो ऐसा भी होता है आपके life में?
हाँ होता ही है।
चलिए, इसमें बहुत सारी चीजें लिखी और पिता वाला पॉइंट तो बिल्कुल क्लियर लिखा है यहाँ पर कि आपके पिता के साथ में बहुत अच्छे आपके संबंध नहीं है, और तो ये आपने उसको बता ही दिया।
हम्म।
तो चलिए मैं एक, आप मतलब थोड़ा सा मैं कुछ और आपके बारे में यहाँ पढ़ता हूँ।
हम्म।
इसमें लिखा गया है, तीसरी प्रेडिक्शन जो लिखी है
हम्म।
इसमें लिखा है कि आप अपने सगे भाइयों से दुखी रहेंगे। आपके भाइयों के साथ आपके रिलेशंस कैसे हैं? मतलब आपके रिलेशंस भाइयों के साथ बहुत अच्छे हैं?
छोटे के साथ अच्छा है लेकिन बड़े के साथ नहीं।
अच्छा, मतलब एक भाई के साथ आपके रिलेशंस बहुत अच्छे नहीं है।
हम्म।
वजह क्या है, मतलब क्यों आपके रिलेशंस अच्छे नहीं है?
उसे भी मेरी लव मैरिज पसंद नहीं थी।
अच्छा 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 अच्छा। इसमें और भी लिखा है कि जिससे कोई फायदा नहीं उठा पाएंगे, बल्कि हो सकता है कि वह आपसे फायदा उठाए। मतलब आपके भाइयों, जो भाई है, हो सकता है कि वो आपके साथ रिलेशंस उतने अच्छे ना हो, लेकिन वो आपके, आपसे फायदा उठाते रहते हैं, ऐसा कुछ है?
हाँ उसे जब भी ज़रूरत पड़ती है पैसे की तो मेरे पास ही आता है।
<laughs> चलिए चलिए, वैसे भाई बहन का तो रिलेशन होता है तो ठीक है। इसमें आगे लिखा है कि आप अपने धर्म के पक्के होंगे, सबको सब कुछ देने वाले होंगे, परिवार में जो भी तकलीफें आती हैं उन्हें अपने ऊपर लेने वाले होंगे। आप कमाई करके दूसरों को भी सुख दे सकते हैं, मगर अपनी कमाई से आप खुद सुख नहीं भोग सकते। इस योग के कारण आप बढ़ती उम्र के कारण ज्यादा पूजा पाठ करने वाले हुए, साधु महात्माओं के घर बुलाकर उनके सेवा पानी और पूजा करने वाले हुए। मतलब ऐसा भी है क्या आपके साथ में कि जो पैसा आप अर्न करते हैं उससे आप दूसरे लोगों को तो खुश रखते हैं, लेकिन आप नहीं रह पाते?
हम्म। मेरी मतलब मेरे साथ जितने भी होते हैं वो खुश होते हैं तो मैं खुश रहती हूँ।
अच्छा अच्छा, चलिए, मतलब इसमें इस तरह का कुछ लिखा है कि जो पैसे आप अर्न करती हैं उससे आसपास जितने लोग हैं उन सबको बहुत अच्छी life दे देती हैं, लेकिन आप खुद उससे बहुत ज्यादा सेटिस्फाई नहीं रहते।
हाँ वो बात है।
चलिए, इसमें आगे लिखा है कि जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ रही है आप थोड़ा सा आस्थावान हो रहे हैं, आप पूजा पाठ करने पे ज्यादा ध्यान दे रहे हैं, ऐसा कुछ और आपका मन लग रहा है आजकल कि भगवान को ध्यान दिया जाए, पूजा पाठ किया जाए?
हाँ तो वो तो चलता ही रहता है।
अच्छा, चलिए, इसमें आगे और लिखा है कि आ, जो अगर मैं आपके बारे में पढ़ूं तो इसमें लिख सकता है कि आप में हौसले की कमी रहेगी और आप स्वभाव से आलसी होंगे। इसके अलावा समय समय पर आपके जीवन मुश्किलें व बीमारियां पैदा होती रहेंगी। आपका मतलब स्वास्थ्य कैसा है अभी? स्वास्थ्य ठीक है या आपको ऐसा कुछ आ, ऐसा फील हो रहा है कि आप थोड़ा सा स्वस्थ रहते हैं, आलस आता है, ऐसा कुछ हो रहा है आपकी life में?
नहीं फिजिकली तो
अच्छा, मत यस,
फिजिकली तो ठीक अभी तो ठीक है फिजिकली एक साल।
अच्छा, फिजिकली ठीक है, मेंटली भी ठीक है आप पूरी तरह भी।
हाँ।
चलिए, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि यहाँ पर जो भी हम बातें पढ़ते हैं जरूर नहीं है कि सब कुछ एक जैसा ही हो, लेकिन पूरी तरह से सारी चीजें लगभग यहाँ पर लिखी रहती हैं।
और इसमें और लिखा है कि आपको अपने भाग्य की तरफ से बहुत अच्छी सहायता प्राप्त नहीं होती तथा भाग्य की तरफ से कोई ना कोई कमी अवश्य देखने को मिलती है। आपको अपने पिता और बड़े बुजुर्गों से आशीर्वाद में कमी देखने को मिलेगी और जीवन में बहुत अच्छे पद की प्राप्ति नहीं कर पाएंगे, जिसके कारण आपको मान सम्मान का कामना। इसमें बार बार वही चीज लिखी है कि आपकी life सब कुछ बहुत अच्छा है, लेकिन जो आपके बड़े हैं, जो बुजुर्ग हैं, उनके साथ आपके बहुत अच्छे रिलेशन नहीं है और उनसे जो आशीर्वाद मिलना चाहिए उस तरह का आपको आशीर्वाद या मान सम्मान नहीं मिला आपको कभी। ऐसा भी रहा है आपके साथ में?
हाँ।
चलिए, बहुत अच्छी बात है।
हो
और चलिए, बहुत मुझे यहाँ पर बहुत कुछ यहाँ पर मैं अभी जो पढ़ के बता रहा था, लेकिन श्वेता जी अभी मैं कोशिश करूंगा कि आपको मैं रेमेडी बताऊं कि अभी जो आपके हालात हैं, जैसे इस वक्त आपके life में जो चीजें चल रही हैं, है ना, उससे मैं आपको कुछ उपाय बताऊं कि जिससे जो भी हालात अभी आपके जिंदगी के हैं वो बहुत अच्छे से आप उससे निकल सकें और अपने life को और अच्छे से जी सकें।
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म।
तो अभी गौर से सुनिएगा, जो कुछ मैं भी बता रहा हूं, आप डायरी पेन ले लें या कॉल को रिकॉर्ड कर लें, उसको आप अपनी life में फॉलो करिएगा।
हाँ जी, ज़रूर।
चलिए, इसमें जो पहली रेमेडी लिखी है, यानी कि जो उपाय लिखी है, उसमें लिखा है गले में सोने की चेन या पीला धागा धारण करें।
हम्म। ओके।
आठ दिन लगातार 800 ग्राम चने की दाल मंदिर में दें। शमशान घाट में पीपल का वृक्ष लगाएं। आठ दिन लगातार आठ हल्दी की गांठ मंदिर में दें। आठ बृहस्पति कच्चे सूत को हल्दी से पीले करके पीपल के तने पर लपेटें। इसमें पांच आपको यहां पर जो रेमेडी दी गई है, अगर आप ये मात्र करते हैं तो आपकी जिंदगी बहुत अच्छी हो जाएगी।
हाँ। हाँ, जितनी भी लिखी है सब करनी पड़ेगी।
हाँ, ये आप सब कर सकते हैं। ASTROSCIENCE APP download करें आप और इसमें अपनी kundli बनाएं और उसमें डायरेक्ट एक आपको फ्लोटिंग बटन मिल जाएगा नीचे, आप डायरेक्ट कॉल करके हमारे आचार्यों से भी कंसर्न कर सकते हैं।
हम्म।
आपको कैसे करना है, कितने दिन करना है, कब करना है, दिन में करना है, आ, शाम को करना है, ये वो सब कुछ आपको बहुत आसानी से बता देंगे।
ओके।
यस, तो आ, जो भी अभी life में आपकी समस्याएं इस वक्त आप फेस कर पा रहे हैं, उससे यहां से निकलने का एक बहुत अच्छा साधन है। चलिए मैं अभी एक बार फिर से आ, आपके बारे में कुछ और चीजें पढ़ के बताता हूं कि जब आप इन सारी चीजों को यूज कर लेंगे तो आपकी life उसके बाद कितनी अच्छी हो जाएगी।
हम्म।
ये तो मैंने आपके परेशानियां बता दी कि आपके life में ऐसी ऐसी परेशानियां होंगी, इतना सब कुछ आप फेस करेंगे, लेकिन उसके बाद भी एक फेज आता है ना कि अगर हम उपाय करते हैं तो उसके बाद हमारी life में कैसी कैसी चीजें होंगी और कितना खुशहाल हमारी जिंदगी हो जाएगी।
हाँ। हम्म।
इसमें जो मैं पढ़ के बताने वाला हूं, खुद आपको अंदाजा भी नहीं होगा कि वो ऐसा भी हो सकता है आपकी life में। तो चलिए बस मैं थोड़ी देर बाद आपको ये पढ़ के बताने वाला हूं कि आपकी life में कितने अच्छे अच्छे गुड प्रेडिक्शंस भी यहां पर लिखे गए हैं।
हम्म।
चलिए, इसमें लिखा है कि आपके रुपए, पैसे और अपने खर्चों के हालात अच्छे होंगे और आप अपने प्रयासों में अच्छा धन कमा पाएँगे।
हम्म।
ये लीजिए, बहुत अच्छी बात है कि आप बहुत अच्छा पैसा कमा रहे हैं। इसमें लिखा है कि आप जागती हुई किस्मत के स्वामी हैं। ये बहुत अच्छी बात है और बहुत कम लोगों के लिए लिखा होता है कि कोई अपनी किस्मत को खुद रचता है। ये आपके हाथ में है कि आप जितनी मेहनत करते हैं उतने अच्छे परिणाम आपको मिलते हैं। ऐसा कुछ है आपकी life में?
फ़िलहाल तो वही चल रहा है वही कर रही हूँ मैं।
चलिए, बिल्कुल सही लिखा है और अगर नहीं भी है तो जो मैंने आपको उपाय बताया आप उनको करिएगा, बिल्कुल वैसा ही होगा, जो चाहेंगे आप वो life में कर सकते हैं। इसमें आ, इसमें एक चीज और अच्छी लिखी है कि आ, आप एजेंसी, कॉन्ट्रैक्टर, यात्राएँ, प्रचार व मेल मिलाप के कार्यों में भी लाभ कमाते हैं। ऐसा कुछ है? कुछ आप यानी कि कहीं पे ट्रांजैक्शन जो है वो करते हैं या कॉन्ट्रैक्ट बेस पे कोई काम करते हैं या एजेंसी पे काम करते हैं या किसी के लिए काम करते हैं प्रचार प्रसार पे, या बेसिकली व्यापारिक तौर पर आपको अच्छे लाभ होते हैं, ऐसा कुछ है?
क्या क्या? हम्म। हाँ जी होता है।
चलिए, बहुत अच्छी बात है क्योंकि साफ साफ यहाँ पर लिखा मिला हुआ है। और अच्छी चीज ये है कि अगर आप ऐसा कर रहे हैं, अगर आपको परिणाम मिल रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। अगर जो मैंने आपको उपाय बताए हैं आप उन उपायों को करिएगा।
मेहनत तो कर रही हूँ।
जी
मेहनत तो कर रही हूँ।
बिल्कुल, मेहनत करते रहिए, उपाय करते रहिए, आपकी जिंदगी बहुत अच्छी हो जाएगी।
Thank you.
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया और श्वेता जी हमारे साथ आज जुड़ने के लिए और अपना इतना प्रीशियस time देने के लिए। और मुझे बहुत अच्छा लगा कि आपकी जो बातें थी, जो भी था, हम आपके साथ डिस्कस कर पाए। अच्छा श्वेता जी, अगर आखिरी में आपसे मैं पूछूँ
हाँ।
कि आपको मतलब ओवरऑल जो हमने आपके बारे में बताया, इसमें आ, मतलब क्या आपको मिला कि हाँ यार मेरे life में ये नहीं था, मुझे ऐसा करना चाहिए, क्या आपको लगा कि ये अगर मैं आप life में करती हूँ तो और अच्छा हो जाएगा?
अभी आपने जो उपाय बताया ना वो मैं करना चाहती हूँ।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल, आप उपाय जरूर करिएगा और आप साथ ही साथ अपने घर में जितने भी फैमिली मेंबर्स हैं उन सबकी kundli बनाइएगा, जिससे क्या होगा कि कोई, उससे क्या होगा कि जो भी लोग आपके साथ हैं उन सबकी life बहुत अच्छे स्मूथ तरीके से चले और life बहुत अच्छी हो जाए।
हाँ जी। Thank you ज़रूर करूँगी मैं।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया श्वेता जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, आज के इस एपिसोड को हमारे और भी ज्यादा खास बनाने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थी हमारे साथ में श्वेता जी और ये पुणे से थी और इनका जो उन्होंने डिटेल्स बताई हमको और इनके life के बारे में जो कुछ भी हमने यहाँ पर पढ़ा, आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि जो भी मैंने चीजें उनके बारे में बताई, उनके भाई के साथ संबंध हो, पिता के साथ संबंध हो, बेटे के एजुकेशन को लेकर हो, उनके स्वास्थ्य को लेकर हो, उनके व्यापारिक लाभ को लेकर हो, जितने भी बातें हमने बताई लगभग उनके जिंदगी में सब कुछ बिल्कुल हूबहू वैसा ही हो रहा है।
इसीलिए अगर आप इस video को देख रहे हैं और आप भी अपनी जिंदगी के बारे में सब कुछ जानना चाहते हैं, आपके life में क्या होने वाला है ये भी जानना चाहते हैं, क्या क्या हो चुका है ये भी जानना चाहते हैं, या कैसी life मेरी चल रही है ये भी जानना चाहते हैं, कुछ भविष्य में घटित होने वाला है उसको अगर पहले से आपको पता हो, उसके उपाय करके उसे टाला जा सके, अगर ऐसा आप सब कुछ चाहते हैं तो आपको डाउनलोड करना पड़ेगा ASTROSCIENCE APP और उसके प्रीमियम मेंबरशिप प्लान भी लेने पड़ेंगे। और साथ ही साथ प्लान के साथ तो आपको ऑफर भी मिल रहा है कि सिर्फ प्लान के साथ आप app के थ्रू ही पढ़ सकते हैं, ऐसा पहले था। उसके साथ साथ अब आपको वशिष्ठ जन्म kundli की हार्ड कॉपी भी दी जाएगी उतने सालों की। आप अपनी किताब से पढ़ सकते हैं, इस बॉक्स को मंगा सकते हैं। इस बॉक्स के लिए आपको five year premium membership plan लेना पड़ेगा और ये बॉक्स आपकी kundli के लिए और आपकी जिंदगी के लिए बहुत ही अच्छा साबित हो सकता है। तो आज के लिए इतना ही, और हम उम्मीद करते हैं कि बाकी लोग जो video देख रहे हैं नीचे दिए गए नंबर पर आप भी हमें कॉल करें और हम कोशिश करेंगे कि आपकी ज़िंदगी के बारे में आपकी kundli यहाँ पर बनाकर डिस्कस कर सकें। और जो लोग भी कॉल कर सकते हैं या करते हैं, और कॉल तो बहुत सारे आते हैं लेकिन उसमें से कौन लकी साबित होगा हमें नहीं पता, ये हमारी टीम डिसाइड करती है। उनकी समस्या सुनकर उनकी ज़िंदगी के बारे में क्या क्या और भी चीज़ें चल रही हैं ये सब हमारी टीम डिस्कस करती है। और मैं उम्मीद करता हूँ मेरी टीम बहुत अच्छा काम करती है, क्योंकि मुझे बहुत अच्छे अच्छे लोगों से बातचीत करने का मौका मिलता है। और लगातार आप कॉमेंट्स करते रहिए, क्योंकि हमारे जो और टीम मेंबर हैं वो कमेंट्स को पिक करके भी अभी तक वीडियोस बना रहे हैं। तो आप कमेंट्स करते रहिए, अगर यहाँ पर कॉल नहीं कनेक्ट होती तो हो सकता है कि आपका कमेंट्स वहां पर सिलेक्ट हो जाए। तो चलिए, खुश रहिए और बिंदास रहिए, जिंदगी में परेशान मत होइए। मैं हमेशा एक बात बोलता हूं कि आप शारीरिक रूप से बाद में परेशान होते हैं, पहले मानसिक रूप से होते हैं। तो सबसे पहले अपने माइंड को बहुत अच्छा बनाइए, positive बनाइए और कुएं के मेढक मत बनिए, बाहर निकलिए जिंदगी को देखिए। अगर आप कंफर्ट जोन में आ चुके हैं तो उससे बाहर निकले, तभी जिंदगी आपकी बहुत कुछ आपको हासिल करवा सकती है और जिंदगी में बहुत कुछ आगे पा सकते हैं। अगर उसी क्षेत्र में आप रहे, कुएं के मेढक बन के रह गए, तो जिंदगी आपकी एक छोटी सी हो जाएगी और एक जिंदगी मिली है उसे शायद आप बहुत बेकार तरीके से जी पाएंगे। इसलिए अच्छी जिंदगी जीने के लिए बाहर निकलना बहुत जरूरी है। कोई परेशानी आ जाएंगी, हम आपके साथ खड़े हैं, क्योंकि एस्ट्रो साइंटिस्ट Gurudev Gdvashist जी कहते हैं कि बस अब दुख और नहीं, आपकी जिंदगी की जो भी परेशानियां हैं उनको सही करने के, उनकी जिंदगी में खुशियां लाने की जिम्मेदारी हमारी है। video अच्छा लगा तो शेयर जरूर करिएगा। जय माता दी।
कहते हैं भाग्य किसने देखा है, पर अब आप खुद अपनी लाल किताब अमृत वशिष्ठ ज्योतिष जन्म kundli में अपना भाग्य लिखित रूप में पढ़कर अपने अनुरूप बिना किसी कंफ्यूजन के चला पाएंगे। ये देखिए, आपकी kundli के बारे में यहां लिखा आता है कि आपकी kundli में मांगलिक दोष, काल सर्प दोष, गंडमूल दोष है या नहीं। साथ ही यहां पर आपके ग्रहों के हालात में लिखा आता है कि kundli में कौन सा ग्रह शुभ है या कौन सा अशुभ। यहां आपको यह भी लिखा दिखाई देगा कि कौन से ग्रह का दान करें और कौन से ग्रह का नहीं।
आपकी kundli की सबसे बड़ी खराबी यानी पितृ ऋण दोष और उसका समाधान मोटे अक्षरों में लिखा दिखाई देगा। ठीक इसके बाद यदि आपको कोई लंबी बीमारी है या भविष्य में होनी है तो ये विशेष स्वास्थ्य योग के कॉलम में साफ लिखा मिलेगा। एक इंसान की प्रोफेशनल life की कामयाबी ही उसके जीवन का आधार होती है, इसलिए साथ ही आपके लिए कामकाज की हेडिंग के ठीक नीचे आपको लिखित में मिलेगा कि आप कामयाब होने के लिए नौकरी करें या व्यापार, आपका स्वभाव, पारिवारिक संबंध, रुपए पैसे के हालात, कोर्ट कचहरी के मामलों जैसी घटनाओं की जानकारी किस्मत की सांकड़ी में लिखी आती है। गुरुदेव ने खास तौर पर आपके लिए भाग्य की अशुभता की तारीखें आपकी वशिष्ठ ज्योतिष kundli में यहां लिख कर दी हैं, जिनसे आपको पता चलेगा कि आप अपनी जिंदगी में कौन सी तारीख से अमीर बनेंगे और किस तारीख से आपका भाग्य आपका साथ देना शुरू कर देगा। यहां आपको कर्ज से मुक्ति की तारीख भी मिलेगी। आपका वर्षफल आपके किसी भी वर्ष के जन्म की तारीख से लेकर अगली जन्म तारीख के बीच में क्या-क्या शुभ और अशुभ घटित होगा, ये आपके वर्ष फल में लिखा हुआ पढ़ सकते हैं। मकान, वाहन बना पाएंगे या नहीं, विदेश जा पाएंगे या नहीं, आपके स्वास्थ्य के उतार चढ़ाव या किन-किन परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, ये भी यहां लिखा दिखाई देगा। और हां, एक बहुत जरूरी बात कि जन्म kundli में यदि कुछ आपके जीवन में खराबी के हालात हैं तो उसको सही करने के लिए आपको उपाय साथ ही लिखा मिलेगा। इसीलिए अपने जीवन के हर कंफ्यूजन को क्लियर कीजिए, क्योंकि आपकी वशिष्ठ ज्योतिष जन्म kundli आपकी नॉर्मल life को ग्रेटेस्ट life बनाने के लिए बेस्ट एडवाइस देती है। तो देर ना करें, Gurudev Gdvashist जी के ज्योतिषीय ज्ञान और सटीक गणना पर आधारित अपनी वशिष्ठ ज्योतिष जन्म kundli आज ही मंगवाएं। अब आप अपनी वशिष्ठ ज्योतिष जन्म kundli एक पासवर्ड प्रोटेक्टेड बॉक्स में भी ले सकते हैं, क्योंकि इसमें कुछ निजी जानकारियां भी लिखी आती हैं जो आप किसी के साथ साझा नहीं करना चाहेंगे। तो आज ही अपने भाग्य की हर क्लियर कंफ्यूजन की कंफ्यूजन क्लियर कर लीजिए।